साथियों, अनिश कुमार शुक्ल एक बार फिर से स्वागत करता हूं AGRITHINKERS के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, कक्षा बारह कृषि में पशुपालन एवं पशु चिकित्सा विज्ञान, उसमें गाय, भैंस और बकरी समाप्त कर दिए हैं। आज हमारा लेक्चर है मैनेजमेंट ऑफ सीप यानी भेड़ पालन का। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। भेड़ का जंतु वैज्ञानिक नाम, पहले इसका जूलॉजिकल क्लासिफिकेशन देखेंगे भेड़ का, यानी जंतु वैज्ञानिक वर्गीकरण। इसमें देखिए सारी चीजें गाय, भैंस और बकरी की तरह होंगी, बस जीनस और स्पीसीज बदल जाएगा। जैसे ऑर्डर जो है आर्टियोडेक्टाइला होगा, यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, जगत एनिमेलिया, संघ कॉर्डेटा, वर्ग मेमेलिया, कुल बोविडी, वंश जो है ओवीज होगा और जाति एरीज होगा, ठीक है। भेड़ का नाम होता है ओविज एरीज, ठीक है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस देख लीजिए। तो एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी राजस्थान में स्थित है और राजस्थान को भेड़ का घर कहा जाता है। भेड़ को परजीवियों का म्यूजियम कहा जाता है। विश्व में सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी नस्ल की जो भेड़ है वो लिकोनल है। और भारतीय भेड़ों में किस नस्ल की कान लंबे होते हैं सबसे ज्यादा, तो वो है लोही, ठीक है, ध्यान में रखना है। और देसी नस्लों में मांस के लिए सर्वोत्तम नस्ल तो डकनी है, जिसको दकनी भी बोलते हैं। और भारतीय नस्लों में सबसे बड़ी नस्ल नेलोर है। देखिए विश्व में लिकोनल है, भारतीय में नेलोर है। नेलोर को ही बकरी जैसी भेड़ यानी sheep like goat like sheep कहते हैं, ठीक है, ध्यान में रखना है। सबसे अच्छी ऊन मेरिनो की होती है। सबसे अच्छी दिकाजी नस्ल रेम्बुलेट है और इसके प्रौढ़ नर को रैम बोलते हैं, यहाँ पर आप आर एम रैम बोलते हैं, प्रौढ़ माधव की ईव बोलते हैं, ठीक है। और मैच्योर, ये तो मैच्योर था। अब यहाँ पर देखिए वयस्क नर को मेल लैम्ब बोलते हैं और वयस्क मादा को फीमेल लैम्ब बोलते हैं। बच्चा देने की क्रिया लैम्बिंग कहलाती है। मैथुन क्रिया यानी जो कपलिंग होती है उसको टपिंग कहते हैं। आवाज ब्लीटिंग कहलाती है। मांस मटन कहलाता है। तापमान उनतालीस डिग्री फारेनहाइट है, एक सौ एक, एक सौ दो दशमलव एक डिग्री सेल्सियस होता है। ये उल्टा था, उनतालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस या एक सौ दो दशमलव एक डिग्री फारेनहाइट। पुबर्टी एज यानी गर्भधारण की अवधि नौ से चौदह माह होती है। एस्ट्रस साइकिल यानी मदचक्र पंद्रह से अठारह माह होता है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। और यहाँ पर मदकाल जो है एक से तीन घंटे होता है। श्वास दर बारह से सोलह बार या बारह से बीस बार होती है। इसका मतलब कि एक मिनट में बारह से सोलह बार या बारह से बीस बार ये सांस लेती हैं। नाड़ी गति सत्तर से पचहत्तर बार पर मिनट होती है। और नवजात को लैम्ब बोलते हैं जो इस न्यू बर्न होता है। और बधियाकृत नर विथर कहलाते हैं। भेड़ के दूध में इसका संगठन, मेनली इसको दूध के लिए तो नहीं पाला जाता है, ऊन के लिए पाला जाता है, लेकिन दूध देती है तो इसका संगठन 79.50% इसमें जल होता है, पाँच दशमलव तीन परसेंट वसा होता है, प्रोटीन साढ़े पाँच परसेंट होता है, लैक्टोज चार दशमलव दो से चार दशमलव छः परसेंट होता है। भेड़ की नस्लों का वर्गीकरण क्षेत्र के आधार पर देखिए तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर इसको क्लासिफिकेशन में इसको आपको याद करने का ट्रिक बताया है। पहले शीतोष्ण या उत्तरी या हिमालय क्षेत्र की भेड़ों में आपकी आएंगी जी के बीबी। जी के बीबी मतलब गुरेज करना, भदरवा, भखरवा, इसमें से आपका गुरेज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। शुष्कवर्ती भेड़ों में एरिड जोन में इसका ट्रिक है H N B M L यानी नाली, बीकानेरी, मारवाड़ी, लोही, ये सारी राजस्थान। देखिए जहां शुष्कवर्ती हो गया एरिड जोन, तो आप जान जाइए कि वो राजस्थान की भेड़ें हैं। और ये जो आ गया आपका शीतोष्ण, तो आप जान जाएंगे कि वो आपकी जम्मू कश्मीर की हैं। दक्षिणी भेड़ों में आपका डी डबल एन सी आएगा, यानी दक्षिणी नेल्लौर, नीलगिरी, कोयम्बटूर, ये आपकी आंध्र प्रदेश की है मेनली, ठीक है। बस नीलगिरी नीलगिरी की है। पूर्वी क्षेत्रों में शाहाबादी जो बिहार की है, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हिमालयी भेड़ों को मैंने आपको बताया कि ये हिमालय जो वाली हैं ये सभी कश्मीर की होंगी, आपको ध्यान में रखना है। पहला गुरेज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उत्पत्ति स्थान गुरेज तहसील कश्मीर होता है। विशेषताएं, ये ऊन हेतु पाली जाती है, गर्मियों में चरना पसंद करती है, सर्दियों में एक जगह स्थिर रहकर भोजन ग्रहण करना पसंद करती है। इसके रैम में सींग उपस्थित होते हैं, वहीं पर एवी में सींग अनुपस्थित होता है और इनका रंग सामान्यतः सफेद होता है। इनके द्वारा डेढ़ किलोग्राम ऊन मिलता है और इसके ऊन को, ऊन का रेशा जो है वो छः सेंटीमीटर मोटा और लम, लंबा मोटा होता है। करना के बारे में देखिए तो करना तहसील हो जाएगी कश्मीर की। विशेषताओं में गर्मियों में यह बाहर रहकर चरना पसंद करती है, वही सर्दियों में यह एक जगह रहकर भोजन एकत्रित भोजन मतलब पसंद करती है। कान व नाक अपेक्षाकृत बड़े होते हैं और जो नर है वो हॉर्न होता है, मादा पोल्ड। पोल्ड मतलब होता है कि मादा में सींग नहीं होते और हॉर्न मतलब होता है नर में होते हैं। इसका ऊन उत्पादन अन्य से 700 से 800 ग्राम यानी यहाँ पे प्रतिवर्ष इसका होता है। फिर भदरवाह देखिए तो इसमें भदरवाह तहसील हो जाएगी कश्मीर की। यह अन्य की अपेक्षा अधिक ऊंचाई चढ़ने में सक्षम होती है। इसका जो है मुख्य रंग जो है वो कत्थई श्वेत होता है और इसका ऊन जो है वो उत्पादन ऊन उत्पादन एक से डेढ़ के जी होता है और नर हॉर्न होता है, मादा पोल्ड होती है। भाखरवाह देखिए तो ये उधमपुर जम्मू कश्मीर सिर्फ यही है जो इसमें जम्मू कश्मीर के बाकी मतलब सारी इसमें कश्मीर की हैं, आपको ध्यान में रखना है, सिर्फ तहसील अलग है, ठीक है। इसकी विशेषताओं में इसमें गर्मी सहन करने की क्षमता पाई जाती है, नर हॉर्न मादा पोल्ड और ऊन जो है डेढ़ से दो के जी पर भेड़ पर वर्ष, ठीक है। शुष्कवर्ती भेड़ों में जो आपकी यहाँ पर पहली है हिसारडेल, ये कांगड़ा क्षेत्र की कुल्लू घाटी हो जाएगी, ये आपको इंपॉर्टेंट है, याद में रखना। ये भेड़ एक संकर नस्ल है, हिसारडेल बीकानेरी गुड़े मेरिनो की संकर है, ये पूछा जाता है, आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और इसकी नाक रोमन होती है, जैसे कि आपकी बकरी की होती है जमुनापारी की। इसके काले ऊन उत्पादन हेतु इसे पाला जाता है, गर्मी सहन करने की क्षमता होती है, नर हॉन्ड मादा पोल्ड, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पर फिर आपका जो आपकी हिसारडेल भेड़ होती है, इसमें ऊन इसकी पतली और महीन और मुलायम होती है। फिर नाली भेड़ के बारे में देखिए तो उसका उत्पत्ति स्थान राजस्थान है। इसके कान पतले होते हैं, मुंह पर भूरे रंग के बाल पाए जाते हैं। देखिए जिस पर मैंने ट्रिक लगाया हुआ है या स्टार लगाया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है आपके, ठीक है। माथा अधिक घनी ऊन से ढका रहता है। इसका वार्षिक जो ऊन उत्पादन है वो औसतन ढाई से तीन साढ़े तीन किलोग्राम होता है। फिर बीकानेरी देखिए तो उत्पत्ति स्थान राजस्थान है। इस नस्ल की मादा के प्रयोग से हिसार डेल जो है वो तैयार की गई है। इसकी नाक रोमन होती है। मारवाड़ी देखिए तो मारवाड़ी नामी में आ रही है, राजस्थान की है, ठीक है, ध्यान में रखना है आपको।
और प्रायः इनका रंग सफ़ेद होता है और कुछ हल्के काले रंग की भी होती हैं। प्रायः पूंछ जो है वो नुकीली होती है। लोही तो उत्पत्ति स्थान राजस्थान है। देखिए लोही सबसे अच्छी भेड़ मानी जाती है क्योंकि इसको त्रिउद्देशीय होती है, ट्रिपल पर्पस, ठीक है। मिश्रित खेती में इसका प्रयोग होता है। देखिए दूध उत्पादन, दूध भी देती है साढ़े तीन किलोग्राम, लगभग तीन दशमलव छह किलोग्राम पर डे, ऊन भी देती है दो किलोग्राम और मांस भी देती है। दक्षिणी क्षेत्र की भेड़ों में पहली है डकनी, जिसको दकनी भी बोलते हैं, तो यह आंध्र प्रदेश की है, मांस हेतु सुप्रसिद्ध नस्ल है। इसका शारीरिक रंग अपेक्षाकृत काला होता है और कुछ पशुओं में नाक रोमन दिखाई पड़ती है। ऊन उत्पादन 700 से 800 ग्राम। नेल्लोरी देखिए तो आंध्र प्रदेश या दक्षिणी क्षेत्र हो जाएगा। भारतीय नस्लों में सबसे ऊंची नस्ल है, हमने आपको बताया ही था, ठीक है। और विदेशी सभी में ओवरऑल में लिकोनल है। और इसकी प्रमुख तीन इसके उपनस्लें पाई जाती हैं। पहला रेड हॉर्न्ड यानी लाल सिंह, दूसरा रेड पोल्ड और तीसरा है आपका horn with white and brownish colour, ठीक है, सफेद और भूरे रंग के सिंग बोल सकते हैं। और इसको भी मांस के लिए पाला जाता है। फिर नीलगिरी देखिए, तो नीलगिरी में आपका इसका उत्पत्ति स्थान नीलगिरी क्षेत्र हो जाएगा। भेड़ों में सबसे बारीक ऊन इसी से प्राप्त होती है। संकर नस्ल है, नीलगिरी, मैसूर और मेरिनो की है और इसकी ऊन मेरिनो से मिलती जुलती है। कोयम्बटूर देखिए तो नामे में कोयम्बटूर, जैसे आपने सुना होगा agronomy sugar cane breeding institute Coimbatore Tamil Nadu में, तो ये तमिलनाडु की नस्ल है और इससे प्राप्त ऊन का रंग जो है सफेद होता है। इसको प्रायः मांस उत्पादन हेतु पाला जाता है। पूर्वी क्षेत्रों में शाहाबादी है और इसका उत्पत्ति स्थान बिहार है, शाहाबाद जिला। रोमन नाक होती है, रंग जो है वो सफेद होता है और इससे मांस व कुछ मात्रा में ऊन भी मिल जाती है। फिर यहाँ पर देखिए आप लोग विदेशी कुछ नस्लें भेड़ों की, तो उसमें एक्जोटिक ब्रीड्स ऑफ शीप, भेड़ की विदेशी नस्लें, मेरिनो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पेन की नस्ल सबसे अच्छी, मतलब इसको भेड़ माना जाता है पूरे विश्व में, संकरण कार्य और उत्तम ऊन के लिए पाली जाती है। साउथ पोल जो है अमेरिका की नस्ल है, पोलवर्थ ऑस्ट्रेलिया की नस्ल है, यूपी राजस्थान में नस्ल सुधार हेतु पाली जाती है। काराकुल पर्सिया की नस्ल है, रेम्बुलेट स्पेन की है। सर्वोत्तम दिकाजी कौन सी है? रेम्बुलेट हमने आपको ऊपर बताया था। कॉरिडोल न्यूजीलैंड की नस्ल है। तो ये आपका पूरा का पूरा जो चैप्टर है भेड़ वाला, ये यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब देखिए चूंकि अब इसमें याद करने वाली चीजें हैं तो आपको याद करना पड़ेगा, इसीलिए मैं आपको पीडीएफ दे रहा हूँ। पीडीएफ के लिए ज्वाइन करना है टेलीग्राम चैनल, आज ही पीडीएफ अपलोड करूंगा, वहां से डाउनलोड करके अपने नोट्स बना के आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इन इंस्ट्रक्शंस को आपको जरूर फॉलो करना है। वीडियो को आपको क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, क्योंकि देखिए जानकारी जो है वो बांटने से ही बढ़ती है। टेलीग्राम चैनल whatsapp group का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, वहां से whatsapp group से आप भी जुड़ें और वहां से कॉन्टेक्ट करके अपनी क्वेरीज हमसे सॉल्व करा सकते हैं। AGRI.THINKERS पर आपकी तैयारी एकदम अच्छे तरीके से करा दी जाएगी। Thanks for watching, take care.